हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास 12th Chemistry NCERT, जिस चैप्टर का नाम है Solution अर्थात विलयन। अब चैप्टर वन हट गए बच्चों, ठोस अवस्था, तो अब आपका जो विलयन है यही चैप्टर वन कहलाएगा। अभी फिलहाल मैंने चैप्टर टू डाल दिया है क्योंकि बच्चों आप लोगों को परेशानी ना हो सके। विलयन नामक चैप्टर से जितने भी यहाँ पर महत्वपूर्ण सूत्र हैं उनको हम चर्चा करेंगे, क्योंकि यदि आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा, इसके बिना आप किसी भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। तो जितना भी मैं कम से कम यहाँ पर दस फार्मूला तो ही है, दस से ज़्यादा ही है, लगभग पंद्रह फार्मूला है, लेकिन यदि आप दस फार्मूला यदि आप तैयार कर लेते हैं तो ये चैप्टर आपका खत्म हो जाता है। तो बच्चों आप लोग प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा, आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, किसी भी स्टेट बोर्ड से होंगे लेकिन आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए शुरू करते हैं। द्रव्यमान प्रतिशतता, यहाँ पर आप देखिए द्रव्यमान के आधार पर जो प्रतिशत निकलती है उसे हम द्रव्यमान प्रतिशत कहते हैं। किसी विलयन के सौ भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा, या आपके पास कोई भी पदार्थ है, है ना, वो किस, किसी विलयन में घुला हुआ है, तब उसकी प्रतिशतता सौ भागों में कितना मात्रा विलेय है। जैसे मैं कह देता हूं दो घटक हैं, ए और बी मिला करके एक विलयन बना है। क्या बना है? विलयन बना है बच्चों। तो यदि ए का प्रतिशत निकालना चाहता हूं तो इसका वेट बटा दोनों का वेट, है ना, दोनों का वेट गुणा एक हजार। यदि मुझे ए का निकालना होता तो, यदि बी का निकालना है तो डब्ल्यू बी बटा दोनों का weight, W A plus W B गुणा एक हजार, मतलब सौ। इस सौ भागों में उपस्थित पदार्थ की मात्रा वो प्रतिशत कहलाती है। इसी प्रकार आयतन की बात की जाए बच्चों तो आयतन प्रतिशतता, आयतन का मतलब किसी भी विलयन में कितने घटक हैं, तीन घटक हैं। जैसे मान लीजिए तीन घटक हैं, A plus B plus C. अब मुझे निकालना है बी सी, सॉरी इसके लिए निकालना है, तीसरे के लिए निकालना है आयतन प्रतिशतता, तो फिर बी सी ऊपर रखना पड़ेगा और नीचे V A plus V B plus V C गुणे सौ। सौ भागों में ही मात्रा उसकी प्रतिशतता कहलाती है। ओके बच्चों, हम यहाँ पर केवल फार्मूला चर्चा कर रहे हैं। ऑलरेडी आप कहोगे सर नॉर्मलता क्या इसको समझाइए, तो इस पर टिप्पणी कर रखा है हमने। नॉर्मलता क्या कहलाता है? किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम तुल्यांकों की संख्या। क्या? विलेय पदार्थ की ग्राम तुल्यांकों की संख्या। तो ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान कितना है? ग्राम प्रति लीटर, मतलब एक लीटर में कितना ग्राम मिला हुआ है, बटा विलेय का ग्राम तुल्यांक द्रव्यमान। या आप ऐसे निकाल सकते हैं डब्ल्यू बी बटा ई बी गुणे एक हजार बटा भी। भी आपका यहाँ पर एम एल में रहेगा, ध्यान रखिएगा। डब्ल्यू बी क्या है? विलेय की मात्रा, विलेय का द्रव्यमान ग्राम में। ये आपका विलेय का ग्राम तुल्यांक है। जब ये एम एल में बदल गया, यहाँ पर लीटर में था, जब ये एम एल में बदल गया, मिलीलीटर में बदल गया, तो एक हजार का मल्टीप्लाई कर दिए।
मोलरता की बात की जाए बच्चों, मोलरता क्या है? तो सेम है, ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान, लेकिन यहाँ पर विलेय का ग्राम अणु द्रव्यमान एम बी हो जाएगा, यानी आणविक द्रव्यमान यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। चीजें क्लियर है? तो ये आप लोग लिख लीजिएगा कि ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान बटा विलेय का ग्राम अणु द्रव्यमान, डब्ल्यू बी बटा एम बी, यहाँ पर ई बी था ना, यहाँ पर एम बी ही रहेगा, यहाँ पर ई बी था देख सकते हैं, यहाँ पर आपका एम बी रहेगा, गुणा एक हजार बटा भी आपका यहाँ पे एम एल में रहेगा बच्चों, ठीक। तो ये आपका मोलरता हो गया। इसके बाद आता है मोललता। मोललता क्या है? एक किलोग्राम विलयन में, मतलब विलायक में विलेय का द्रव्यमान, यहाँ पर आप विलायक लिख लो, क्या? विलायक में एक किलोग्राम विलायक में विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का आणविक द्रव्यमान। अब यहाँ पर देखो जरा, डब्ल्यू बी बटा एम बी गुणे एक हजार बटा डब्ल्यू ए। अब आप लोगों को दिक्कत होगी कि सर ये डब्ल्यू ए डब्ल्यू बी क्या है, तो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देना चाहता हूँ। विलयन में दो घटक होता है बच्चों, विलयन में दो घटक होता है, एक तो आपका होता है विलायक, ठीक है, और दूसरा आपका होता है विलेय। यदि हम इसको ए से रिप्रेजेंट करें, इसको बी से, तब इसके द्रव्यमान को, इसके द्रव्यमान को हम दर्शाएंगे डब्ल्यू ए से, ठीक है, और आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान जो हो जाएगा वो जाएगा बच्चों एम ए से, ठीक है। यदि हम विलेय की बात करें तो इसका द्रव्यमान अर्थात भार डब्ल्यू बी, और आणविक द्रव्यमान की बात करें, आणविक द्रव्यमान की बात करें तो आपका हो जाएगा आपका एम बी, क्या हो जाएगा एम बी, ठीक है। ये चीज याद रखना पड़ेगा आपको, तभी समझ में आएगा। अब डब्ल्यू बी मतलब विलेय की मात्रा बटा विलेय का आणविक द्रव्यमान गुटे गुणे एक हजार बटा डब्ल्यू ए। डब्ल्यू ए क्या है भाई? कितना ग्राम दे के रखा विलायक, कितना ग्राम दे के रखा विलायक। चीजें क्लियर है यहाँ पर? चलो इसके बाद आप लोग यहाँ पर समझोगे मोल प्रभाज। मोल प्रभाज का फार्मूला क्या होता है? जिस भी घटक के आ, मोल प्रभाज निकालने है उसके मोल की संख्या ऊपर रखना है और विलयन के समस्त घटकों के मोलों की संख्या का योग। जिस भी विलयन के घटक का मोल प्रभाज निकालना है उसको ऊपर रखना और नीचे विलयन के समस्त घटकों के मोलों की संख्या का योग। जैसे ए का निकालना है तो एन ए बटा N A plus N B, B का निकालना है तो एन बी बटा N A plus N B, ठीक है, ये चीज हो गया। इसके बाद बच्चा आपका आता है फार्मलता। फार्मलता क्या है? ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान, वही चीज है ग्राम प्रति लीटर में, और विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान एफ बी हो जाएगा। बाकी डब्ल्यू बी विलेय का आपका मात्रा हो गया गुणे एक हजार, भी आपका यहाँ पर एम एल है, ठीक है। किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या आपकी फार्मलता कहलाती है। किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या आपकी फार्मलता कहलाती है। एफ बराबर डब्ल्यू बी गुणा एक हजार एफ बी बट्टा F B into B M L में।
वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, हम यहाँ पर शॉर्ट वीडियो ला रहे हैं ना, कम समय में क्लियर करना है। आपेक्षिक अवनमन भैया ये आपका P zero A minus P A बटा पी, पी जीरो ए हो जाता है। देखो वाष्प दाब में अवनमन ये हो जाएगा पी जीरो ए या पी नॉट ए जिसे बोलते हैं माइनस पी ए, ये अब वाष्प दाब में अवनमन हो गया, ठीक है। यदि बटा में ए कर दोगे तो आपेक्षिक अवनमन हो जाता है जो कि एक्स बी के बराबर होता है। मोल प्रभाज कैसे निकालते हैं, एक्स बी है तो एन बी ऊपर रखेंगे और नीचे N A plus N B, ठीक है। ये मोल प्रभाज कैसे निकालते हैं, एक घटक के मोल की संख्या बटा विलयन के समस्त घटकों की मोल की संख्या। अच्छा, इसके आपेक्षिक अवनमन से यदि आणविक द्रव्यमान निकालना हो विलेय पदार्थ का तो ये फार्मूला लगाना पड़ेगा आपको। यहाँ पर आप वैल्यू रखोगे तो आसानी से आ जाएगा। फिलहाल फार्मूला तैयार कर लो। प्रसरण दाब से पाई बराबर सी आर टी, ये आपको बांट हाफ समीकरण जिसे बोलते हैं, यहाँ पर हम लिख देते हैं बांट हाफ समीकरण, बांट हाफ समीकरण काफी महत्वपूर्ण बच्चों जिसे तैयार करना है। इससे यदि हम आणविक द्रव्यमान निकालना चाहते हैं विलेय पदार्थ परासरण दाब से, भाई किसी भी क्वेश्चन में परासरण दाब दे दिया और आणविक द्रव्यमान निकालना है तो फिर इस आधार पर निकालना पड़ेगा। यदि आपेक्षिक अवनमन या अवनमन दे दिया तो फिर इस आधार पर निकालना पड़ेगा। सब में तो अलग अलग, हिमांक में अवनमन दे दिया फिर हमको आणविक द्रव्यमान निकालना तो इस फार्मूले से लगाना पड़ेगा। क्वथनांक में उन्नयन दे दिया तो फिर इस फार्मूले से लगाना पड़ेगा। ये सभी फार्मूला है ना। हिमांक में अवनमन डेल टी एफ बराबर क्या होता है, के एफ एम, एम क्या है, विलेय की मोललता है, ठीक है। एम का मान रख दो तो एम भी आ जाएगा, विलेय का आणविक द्रव्यमान। क्वथनांक में उन्नयन डेल टी बी बराबर के बी एम होता है। स्मॉल एम क्या है, विलेय की मोललता है। किसी भी पदार्थ में यदि किसी भी विलयन में हिमांक में अवनमन यानी कमी आना, क्वथनांक में उन्नयन ये विलेय पदार्थ के आणविक द्रव्यमान पर निर्भर करता है, विलेय के मोललता के समानुपाती होता है। जितना ज्यादा मोललता होगी उसमें उन्नयन या अवनमन उतना ही अधिक होगा। पीपीएम क्या है, 10 लाख भार भाग में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा या किसी भी पदार्थ की मात्रा, घटक ए का द्रव्यमान 10 लाख भार भाग में बच्चों, तो ये आपका हो जाएगा घटक ए का द्रव्यमान या घटक बी का द्रव्यमान, बिलियन, विलायक का कुल द्रव्यमान, यहाँ पर उसे बिलियन होना चाहिए, ठीक है, बिलियन का कुल द्रव्यमान। तो यहाँ पर आप बिलियन डाल देना बच्चों, इसको आप एक ही बनाओ, ये आपका बिलियन हो जाएगा, ठीक है। बिलियन का कुल द्रव्यमान आप लोग लिख लेना। बांट हाफ गुणांक से संबंधित डेल टीबी, जैसे हमारे पास बांट हाफ गुणांक दे के रखा है और तब हमें मान लीजिए, अ, हिमांक में अवनमन या क्वथनांक में उन्नयन निकालना है तो फिर इन फार्मूला का यूज करना है। यदि हमारे पास बांट हाफ गुणांक दे के रखा है, मतलब जैसे देखो अणुसंख्यक गुणधर्म है, चाहे परासरण दाब की बात करो, चाहे हिमांक में अवनमन की बात करो, चाहे क्वथनांक में उन्नयन की बात करो, ये सब के सब क्या है, अणुसंख्यक गुणधर्म है। लेकिन अणुओं की संख्या में परिवर्तन हो जाता है तो फिर हमको बांट हाफ गुणांक निकालना पड़ता है आई का मान। इस आधार पर हम इसका फार्मूला निकालते हैं बच्चों। तो फिलहाल एक छोटा सा लेक्चर हम इसलिए ला रहे हैं ये चीज़ें बच्चों, क्योंकि चैप्टर आपने खत्म कर लिया, चैप्टर का निचोड़ जो है आपको पता होना चाहिए। यदि निचोड़ ही नहीं पता तो फिर दिक्कत हो जाएगी। फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करते हैं। वीडियो बच्चों आप लोगों के लिए निरंतर कार्य कर रहा हूं, बस आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। यदि नोट्स लेना है हैंड, हैंड रिटर्न तो कंटेक्ट नंबर आपको दे देता हूं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ठीक है, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास आप ले लीजिए कंटेक्ट नंबर और नोट्स ले सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।